है दोस्तों, कैसे आप लोग? आपकी तैयारी कैसी चल रही है? अच्छी चल रही है। चलिए आज हम लोग अपने जीएस के जो विजय रथ है उसके आगे हम लोग आज पढ़ते हैं। तो शायद पिछला वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपने सभी साथियों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि कर भला तो हो भला। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? काली मिट्टी। हमने बताया भी था कपास के लिए महत्वपूर्ण होती है, अभी पीछे भी वीडियो हमने देखा था। किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टान के विखंडन से हुआ है? काली मिट्टी। और बेसाल्ट लावा के ठंडा होकर जमने से चट्टान बनती है बेसाल्ट, और बेसाल्ट के विखंडन से बनती है काली मिट्टी। और ये महाराष्ट्र में ज़्यादा पाए जाते हैं। आगे देखते हैं हम लोग दोस्तों, बहा मिट, इस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती। काली मिट्टी में सिंचाई की ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती। आगे, भारत में काली कपासी मिट्टी स्थानीय नाम से जानती है, रेगुड़ नाम से। इसका जो स्थानीय नाम है क्या है? रेगुड़। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों किस नाम से पुकारी जाती है? लाल मिट्टी। कौन कौन सी? ग्रेनाइट और नाइस की चट्टानों को क्या कह के बुलाया जाता है? लाल मिट्टी। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, लेटेराइट मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती हैं। काली मिट्टी के बारे में यह कहा जाता है कि इसकी जुताई स्वतः होती रहती है। कैसे? इसकी जुताई स्वतः होती रहती है। लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य क्या है? मालदीव तटीय रेखा या मालदीव तटीय प्रदेश, मालाबार, सॉरी मालाबार तटीय प्रदेश लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य है या प्रधानता है। लेटेराइट मिट्टी सूख जाने पर ईंट की तरह कठोर हो जाती है और गीली होने पर दही की तरह लिपलिपी हो जाती है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यही लेटेराइट मिट्टी जो मालाबार तटीय क्षेत्र में पाई जाती है वही जब सूख जाती है तो ईंट की तरह कठोर हो जाती है और जब गीली होती है तो दही की तरह चिपचिपी हो जाती है। इसकी सबसे बड़ी खासियत। मानसरोवर झील सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। अभी दोस्तों इसमें थोड़ा सा प्रश्न विवादित है जो ना जो मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा सिंधु नदी तंत्र के बारे में, कि ये मानसरोवर झील के पास चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से ये इसका उद्गम स्थल है। देश का सर्वाधिक क्षेत्रफल किसके पास वन पाए जाते हैं? उष्णार्द्र पतझड़ वन पाए जाते हैं दोस्तों। भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक देश कौन सा है?
दोस्तों आंध्र प्रदेश आ गया, लेकिन आंध्र प्रदेश गलत है। मूंगफली का उत्पादन गुजरात है, गुजरात राज्य है। कौन सा भारतीय खनिज पदार्थों का भंडार करता है? छोटा नागपुर का पठार, जो कहाँ पे है? झारखंड में। तंबाकू के उत्पादन में भारत का विश्व का तीसरा स्थान है। भारत आधुनिक लौह इस्पात उद्योग का वास्तविक परास्तंभ किस स्थान पर स्थापित किया जाता है? कुल्टी। भारत में सीमेंट उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? राजस्थान। स्वतंत्रता के पूर्व अंडमान निकोबार द्वीप समूह का क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? काला पानी। सिकंदराबाद को हैदराबाद का जुड़वा नगर कहा जाता है। भारत के एकमात्र शीत मरुस्थल लद्दाख का। सुंदरबन डेल्टा बनता है गंगा और ब्रह्मपुत्र के मुहाने पे। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का डेल्टा जो है सबसे बड़ा डेल्टा विश्व का सुंदरबन डेल्टा। दोस्तों ये आपके लिए एक महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो मैंने आपको बताने का प्रयास किया। मेरी एक रिक्वेस्ट है, ये आप सभी दोस्तों को अपने शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि हो सकता है उनके लिए आप ये शेयर करें तो वो भी तैयार करके आप सब की तरह, हम सब की तरह जल्दी से सहायक अध्यापक बन जाए। तो दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग अब। अब दोस्तों देखते हैं नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम राज्य में। किसमें? सिक्किम राज्य में। इसके पहले भी हम लोगों ने नाथुला दर्रा के बारे में पढ़ा था पहले वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोमडिला दर्रा भारत किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में बोमडिला दर्रा है। गंगा ब्रह्मपुत्र का उद्गम स्थल कहाँ है? उत्तराखंड एवं तिब्बत में। गंगा कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड, गंगोत्री और ब्रह्मपुत्र सांगपो नाम से तिब्बत, चीन के आधिपत्य में है। अच्छा, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम भारत में नहीं है। जोजिला दर्रा जम्मू और कश्मीर राज्य में स्थित है। तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो भारत में अरुणाचल प्रदेश में दिहांग गार्ज से प्रवेश करती है। दिहांग गार्ज अरुणाचल प्रदेश में है, इसलिए पिछले 2017 के UPTET में प्रश्न था यहाँ से। सिंधु नदी की लंबाई 2900 किलोमीटर है और यह लगभग ब्रह्मपुत्र नदी के बराबर है। हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं, जयलेपला लेपला दर्रा हिमाचल प्रदेश में नहीं है। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा कहाँ पे? जम्मू एंड कश्मीर में है, बुर्जिला और जोजिला दर्रा। अपना रास्ता बदलने के लिए विख्यात है कोसी नदी, मैंने बताया, इसलिए इसे बिहार का शोक भी कहते हैं कोसी नदी को।
भारत का प्रमाणित समय कहाँ से लिया गया? इलाहाबाद के नैनी से, जो कहाँ है? जीएमटी से पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। और ग्रीनविच से कितना है? बयासी सही एक बटा दो अंश या बयासी डिग्री बयासी अंश तीस मिनट। चलिए आगे देखते हैं। वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी की दो बराबर भागों में बढ़ती है, भूमध्य रेखा। और ऊपर जैसे ये पृथ्वी हो गई, ये भूमध्य रेखा, उत्तरीय गोलार्ध और ये दक्षिणी गोलार्ध। दो, वे दो प्रमुख नदियां जो अमरकंटक पठार से निकलती है परंतु अलग अलग दिशाओं में बहती है, नर्मदा और सोन निकलती है अमरकंटक से, लेकिन दोनों अलग अलग दिशाओं में बहती हैं, एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ। एक बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है और फिर एक अरब सागर में। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी गोर कहलाती है। जैसे ही आपका बता दें मैं आपको, ये हो गया आपका, सॉरी नहीं बना, ये हो गया, यहाँ हो गया, तो ये एक देशांतर फिर एक देशांतर, इनके बीच की जो दूरी है उसे किस नाम से पुकारते हैं? गोर नाम से। और देशांतर रेखा भूमध्य रेखा पर दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी सर्वाधिक होती है और जो जो ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं इनके बीच की दूरी क्या होती है? कम, और लास्ट में ध्रुव पर जाकर इनके बीच की दूरी शून्य या एक बिंदु के रूप में हो जाती है। वे दो प्रमुख नदियां कौन सी हैं जो अमरकंटक, अच्छा ये तो हो गया आपका। आगे आ, एक विनाशक नदी कहलाती है कोसी नदी, विनाशक नदी भी कहते हैं, बिहार का शोक कहते हैं, रास्ता बदलने के लिए विख्यात है। गेहूं की अच्छी खेती के लिए कौन सी परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है? मध्य ताप और मध्यम वर्षा। भारत में ग्रीनविच मानक समय पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। किस स्थान का प्रमाणिक समय स्थलीय समय लगभग समान है? नैनी, मैं बताया था इलाहाबाद का नैनी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग अब। चलिए दोस्तों आगे हम लोग देखते हैं कौन सी नदी बंगाली शोक कहलाती है? दामोदर नदी। फिर तवा की सहायक नदी है नर्मदा। यू आकार की घाटी हिम नदी, भी आकार की घाटी नदियों द्वारा बनती है। हिम नदी द्वारा यू आकार, भी आकार की घाटी नदियों द्वारा। जापान किस नाम से पहले जाता था? निप्पन। निप्पन नाम से जापान को पहले, जापान का पुराना नाम है निप्पन। विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय ताइवान में होती है। सर्वप्रथम पृथ्वी की त्रिज्या मापने वाले विद्वान इरेटोस्थनीज।
विश्व बैंक एटलस उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार जनसंख्या की औसत आयु सबसे कम कहाँ थी? गिनी बिसाऊ। चलिए, बादल फटने का तात्पर्य तड़ित झंझा के साथ तीव्र मूसलाधार असामान्य दशा की वर्षा होना। तड़ित झंझा मतलब क्या होता है? भूगोल की भाषा में बिजली की कड़कना को तड़ित झंझा कहते हैं। तड़ित झंझावट के साथ मूसलाधार बारिश होना क्या कहलाता है? बादल का फटना। अभी आपका हुआ था केदारनाथ, उत्तराखंड। आगे देखते हैं, भारत में सर्वोत्तम श्रेणी का संगमरमर कहाँ मिलता है? मकराना, राजस्थान। पर्वतों का पालन कहा जाता है भूसन्नतियों को। यह कहा जाता है कि वर्तमान हिमालय पर्वत भूसन्नति से बना हुआ है। किसके भूसन्नति से? तैतीस महासागर के भूसन्नति से। इस तरह से भूसन्नति के मलबा वलित होने से। निम्न में से कौन सा ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण नहीं है? माउंट ब्लैक। चलिए, ज्वालामुखी पर्वत नहीं है। आदम का पुल, जिसे राम सेतु के नाम से जानते हैं, यह भारत और श्रीलंका के बीच में है। यह कहाँ से है? ये देखिए, ये हो गया, यह भारत का ये तमिलनाडु क्षेत्र है। यहाँ पे स्थित है पंबन द्वीप। पंबन द्वीप के सामने यहाँ पे रामेश्वरम, रामेश्वरम के आगे आगे धनुषकोडी, धनुषकोडी से लेके श्रीलंका के तलैया मन्नार तक एक प्रवाल की पट्टी है, एक पुल है, जिसे राम सेतु या आदम के पुल के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है भगवान रामचंद्र जी माता सीता को श्रीलंका से लाने के लिए, रावण से युद्ध करने के लिए इसी पुल से पार करके श्रीलंका गए थे। चलिए, ये प्रवाल नामक जीव जिसे मूंगा कोरल कहते हैं, उसी से बना है। इस, इसके बारे में मैंने वीडियो डाला हुआ, आप लोग देख लीजिएगा। निम्नलिखित भारतीय राज्य में किस एक का वन क्षेत्रफल न्यूनतम है? हरियाणा का वन क्षेत्रफल न्यूनतम है और यहाँ की लिंगानुपात सेक्स रेशियो भी सबसे कम है, सात सौ उन्यासी। इसलिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यही शुरू किया गया था हरियाणा के पानीपत से। इसका ब्रांड एम्बेसडर आप लोग पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, शायद आप जानते भी होंगे, मैंने बताया है वीडियो में। तो अब बताइएगा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? इसका कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिएगा आप सब। फिर दोस्तों आगे आते हैं, वर्ष दो हज़ार, दो हज़ार एक में भारत का द्वारा आयात की गई निम्न वस्तुओं में रुपयों का नामांकन शीर्ष स्तर पर था। मोतियों, कीमती पत्थर। चलिए, आपके लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं है। विश्व के वन क्षेत्र में किस एक के फैलाव की प्रतिशतता सर्वाधिक है? शीतोष्ण शंकुधारी वृक्षी वन। आगे, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित दूरबीन वेधशाला भारत में स्थित है।
यदि एक प्रक्षेप तारों को क्षितिज लंबवत उड़ते देखता है तो यह अवस्थित होता है विषुवत रेखा पर। हाँ, विषुवत रेखा पर। चलिए दोस्तों, किसी दिन बताएंगे हम, जिस दिन पढ़ाएंगे आपको अक्षांश रेखा तो उस दिन आपको पूरी तरह से बताएंगे। अरावली श्रेणी की अनु-, अनुमानित आयु क्या है? 370 बिलियन वर्ष। दोस्तों अब वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, अब इसका अगला भाग आपको जल्द ही प्राप्त हो जाएगा, आप इसे देखिएगा और इसके नोट्स बनाइएगा, ज़्यादा बेहतर है। उससे अच्छा है एक से दो बार सुनेंगे तो संभवतः आपको याद हो जाएगी। और इसकी पीडीएफ जैसे ही पूरा खत्म हो जाएगा, ये पीडीएफ या इमेज के रूप में आपको मेरे Telegram channel E-Learning With Durgesh, जहाँ दुर्गेश सर सर्च करके बिना स्पेस दिए आपको E-Learning With Durgesh मिलेगा, ज्वाइन करिएगा और मेरे Facebook page E-Learning With Durgesh पे उपलब्ध हो जाएगा। तब तक के लिए आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। यदि कोई आपसे प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके जवाब देने का पूरा प्रयास करूंगा। और आप लोग लगातार पढ़ते रहिए, भगवान करे आप जल्दी से सफल हो जाएं। हम आपकी उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत।